रोहिल शीटी द्वारा होस्ट की जाने वाले स्टन्ट शो खत्रोग हिलाडी के 14 वे सीजन का फैंस को बेसबरी से इंतिजार है फिलाल शो की शूटिंग रोमेनिया में हो रही है शो के तमाम कंटस्टन्स खत्रों से खेलने के लिए विदेशी जमीन पर पहुँच चुके है हाला की खबरे आ रही है कि शो की शुरुवात में भी खोब ड्रामा शुरू हो गया है कंटस्टन्स के भी जगडों से लेकर होस्ट रोही शेटी के साथ भी बहस की जाने की खबरे सामने आ रही है वही ये भी खबर आ रही है कि शो का एक कंटस्टन्स रोही शेटी से क्लैश होने के बाद एक्टिवेट हो चुका है स्टन्ट बिल्ज रियल्टी शो खत्रों की खिलारी सीजन 14 की शूटिंग रोमेनिया में चल रही है मिली जानकारी के मुताबित शो में काफी ड्रामा शुरू हो चुका है खबर है कि कंटस्टन्स के बीच जड़प हो रही है इसके साथ ही मैजबान रोही शेटी के कंटस्टन्स की बहस और इवेक्शन की खबरे भी सामने आ रही है रिपोर्ट के मताबिate जिस Конंटेस्टेंड और रोहिशेटी के बीच बहस हुई वह है और कोई नहीं बखि आसिम रियाज है इक टाइम्स की रिपोर्ट के मताबिग रोहिशेटी के साथ देखी बहस के बाद आसिम रियाज को शोड़ कर जाना पड़ा प्रोडिक्शन के एक अंदरू निश्ट सूतर ने बताया है कि एक स्टन्ट में आसिम के हारने के बाद उनके और मेजबान रोही शेटी के बीच काफी बहस हुई जिसके कारण उन्हें शो से बाहर कर दिया गया उन्हें तदकार प्रभाव से रियालिटी शो छोड़ने के लिए बोल दिया गया है हाला कि आसिम रियाज नभी तक कोई कमेंट नहीं किया है लेकिन उनकी टीम के एक सदस्से ने इस खबर को जूटा करार दिया है चैनल ने इस पूरे मामले पर कोई कमेंट नहीं किया कंटेस्टेंस के लिए रियालिटी शो में वापसी करना असान नहीं है अब यह देखना होगा कि क्या आसिम रियाज को वापस बुलाया जाएगा या नहीं वही आपको बता दे खत्रोगी खिलारी सीजन 14 के साथ आसिम रियाज की टेलिविजन में बिग बोस 13 के बाद वापसी होने वाली है बिग बोस 13 में आसिम रियाज फर्स्ट रनर अप थे इससे पहले आसिम रियाज इमान शी खुराने के साथ ब्रेक अप को लेकर सुर्खियों में बने हुए थे खत्रोगी खिलारी के सीजन में आपको शिलपा शिंदे, सुमोना चकुरबर्ती, क्रिशना श्रोफ, निम्रित कोर आहुवालिया, आदिती शर्मा, बिग बोस 17 के कंटेस्टेंट, अभी शेक कुमार, शरलिन बलनोट, नियती फत्नानी, गश्मीन महाजनी, करनवीर महरा, और अनुपमा फेम आशिश मलोतर सहीत कई सितारे शामिल होने वाले हैं